आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ इस क्वेशन में क्या दे रखा है उसने थ्री नंबर की बात कही है अब इस क्वेशन को समझना काफी important कैसे उसने क्या बोला कि इफ थ्री नंबर आड़ेट इन पेर्स अब कोई तीन नंबर होनको पेर में आड़ करना है तो पेर का मतलब क्या होता है दू मतलब हम एक बार में सिर्फ दो नंबर आड़ कर सकते हैं ठीक तो दो दस सम एक्वल टू 10, 19, and 21 तो यहां से हम एक आडिया लगा सकते हैं कि जो पेर लिया गया है कितनी बार लिया गया है तीन बार तभी तो तीन सम अलग लग दिया हुआ है तो अगर तीन नंबर हैं अगर सपोज हमने क्या नंबर ले लिया है ए, बी और सी तीन नंबर ले लिया हमने इसको हम क्या लिख दे हैं थ्री नंबर तो अगर हमने तीन नंबर ए, बी और सी ले लिया है तो इनको तीन बार आड़ करना पेर में ले करके तो pair में कैसा PR, एक बार हमने N2 ले लिया, एक बार इन दोनो के ले लिया और एक बार इन दोनो के लिया तो इसलिए 3 बार सum हो जाएगा तो क्या है नडी कर सकते हैं, कि A PLUS B EQUAL TO 10 दूसरा क्या नड कर ले, B PLUS C EQUAL TO 19 and A PLUS C EQUAL TO 21 तो देखो हमने pair में एक बार इन दोनों का pair, एक बार इन दोनों का, एक बार इन दोनों का, कितना sum कितना है? 10, 19, 21. तो इस तरह से हमको note करना था question पढ़ करके, अब क्या करना है, हमको इन तीनों की value निकालनी है, यहाँ पर optional question है, नहीं कुछ भी, तो अब इन तीनों value कैसे निकालते हैं, तो जब भी ऐसे condition है, तो क्या करते हैं, सब को add कर दें, ठीक है, तो सब को add कर देंगे, तो सब कितनी बार हैं, यहाँ पर क्योंकि, यह a दो बार आये हुआ है, b दो बार है, c दो बार है, तो जब add कर देंगे, तो 2 common ले लेंगे, तो यहाँ जागा a plus b plus c, common क्यों ले लिए, क्योंकि यह सब 2 दो बार है, तो यह हो जागा 2a plus 2b plus 2c, तो 2 हमने common ले लिया, इसको हम add कर देंग तो जैसे add करेंगे, तो कितना आ जा गए, 50, तो यहाँ से a plus b plus c की value कितने निकल के आ गए, 25, तो हमारे पास एक equation और मिल गई, अब इस equation को use करके हम सब की value निकल लेंगे, ठीक है, तो equation first, equation first है क्या, a plus b plus c equal to 25, और हमको इस part की value पता है, कितनी है, वो 10 है, तो यहाँ पर क्या c की value आ गई, 15, अब जैसे हमारा c निकला, तो c किसकी equation में है, इस equation में है, तो और इस equation में है, तो यहाँ से अगर c की value यहाँ put करेंगे, तो a निकल आएगा, और इसमें put करेंगे, तो b निकल आएगा, तो चलो पहले तीसरी वाल equation ले ले लेते हैं, तो a plus c equal to 21 था, अब क् ने, इसमें c की value put कर दिये, तो a plus 15 equal to 21, तो a की value कितनी आ गई, 6, a निकल आया, b निकलने के लिए हम इसका यूज़ करेंगे, क्या था यह, b plus c equal to 19, और c की value कितनी दे रखा है, 15 equal to 19, तो b की value कितनी आ गई, 4, तो हमको क्या करना था, यही 3 number निकलना था, a, b, c, तो a कितना आ गई, 6, b कितना गई, 4, और c, 15, तो हमारा answer हो गया, a, b, c की value, numbers are 10, 6, and 15, हमको यह निकलना था, a, b, c, 6, sorry, a की value थे, 6, 6, 4, 15, तो क्या क्या हो गया, यह, 3 numbers हमारे पास हो गया, 6, 4, 15, तो पहला है 6, दूसरा है 4, तीसरा 15, क्लासिक्स स्ट्वेल से लेके, नीट, IIT, JE, मेंस और अडवांस के लेवल तास मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा, आज ही डाउनलूट के ले डाउटने टाप, यह वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स, 8444 पर